काले चने की बहुत स्वाधिस्ट सबजी वह भी बिना प्याज के सिंपल रेसिपी है ना हम इसमें टमाटर इस्तामाल करेंगे और ना ही जादा मसाले आप इस सबजी को परसाथ के भूब के लिए बना सकते हैं और नौकन्या पूजन के लिए भी बहुत टेस्टी सबजी बनेगी तो आज की फेस्टिवल इस्पेसल रेसिपी सुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे काला चना लिया है जिसे मैंने राद भर विगो कर रख दिया था और मैंने यहाँ पे बहुत कम चने भीगोए थे पर फोनने के बादे ज़्यादा लग रहे हैं मुझे तो इन्हें हमें पानी से अच्छी तरह से दो लेंगे और इसके बाद इन्हें प्रेशर कुकर में उभाल लेंगे अगर आपने चने को ज़्यादा देर भुगो की रखा था तो पांस सीटी में ही उबल जाएंगे और ये देखिए मैंने चने उभाल कर दूसरे बरतन में ट्रांसफर कर लिया है और अब चक कर लेंगे तो यहाँ पे एक चना आप ऐसे तोड़ के देख सकते हैं अगर आप गी का इस्तमान नहीं करना चाहते तो आप घी की जगए आप मुंख़ली तेल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर घी और तेल दोनों यूज़ कर सकते हैं साथ में तो यहाँ पे जैसे ही तेल गरम हो जाएगा मैंने इसमें जीरा एड़ कर दिया है जीरा अच्छे से चटक जाए तब मैं इसमें मसाले एड़ करूँगी जीरा पक जाएगा आप इसमें अद्रक और हरी मिर्च भी एड़ कर सकते हैं तो जैसी जीरा चटक गया तो मैंने इसमें मसाले एड़ कर दिये हैं मसालों में मैंने लिया था धन्या पाउडर, हल्दी और कस्मीरी लाल मिच आप इसमें जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और इनको अच्छे से मिला लेंगे इस टाइम पे लो रखना है और अगर आपको लगे कि मसाले जर रहे हैं जैसी मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो मैं इसमें एक उबला हुआ आलू ले रही हूँ और इसे मसालों के साथ एड़ कर लेंगे और इस टाइम पे इसमें स्वाद अनुसार नमक एड़ कर ले और अब हम इसे अच्छे से मिलाने के बाद इसमें चना एड़ कर लेंगे आप चाहें तो आधे चनों को मैस करके डाल सकते हैं ताकि ग्रेवी गाड़ी हो जाए और इसमें चना एड़ करने के बाद इसे हमें अच्छे से पका लेना है अगर आपको तरी वाली बनानी है तो यहाँ पर पानी एड़ कर ले और अगर सूखी चाहिए तो इसे थोड़ी देर ऐसे ही धीमी आज में पकने दे तो मैं यहाँ पर तरी वाली बना रही हूँ तो मैंने इसमें पानी एड़ कर लिया है हमें धीमी आज पे 15 मिनट पकने देना है और बीच बीच में चलाते रहेंगे धक्कन अटा के ताकि हमारी जो सबजी वो नीचे ना लगे और ये देखे कितनी बढ़िया लग रही है और अब हम गैस को बन कर लेंगे और धनिया पत्ता कट करके डाल लेंगे और जो दिखने में जितना सिंपल है खाने में ही उतना टेस्टी होता है मज़ेदार रेसेपी आप भी ट्राइ कीजिएगा आपकी फैमली को बहुत पसंद आएगी और यकीन मानिए अगर आपने इस तरह से ये सबजी बना ली तो आप अगली बार से इसी तरह बनाना पसंद करोगे तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और जादा से जादा शेयर कीजिए